नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 8 एतदनुशासनम्। जी हाँ, Kasturi Sanskrit Pathya Pustak Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए ये चैप्टर है एतदनुशासनम्, यानी कि ये ही अनुशासन है। इजी एक्सप्लेनेशन, रिटर्न अनुवाद और सॉल्व बुक एक्सरसाइज के साथ आज इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत कम बच्चों को पता है कि कस्तूरी बुक यूट्यूब पर अपलोडेड है। ओके स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। एतदनुशासनम् यानी कि ये ही अनुशासन है। स्टूडेंट्स, आपकी कोई और भी डिमांड हो तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, चाहे Class6 में आपके भाई बहन पढ़ते हों या 7 में। कस्तूरी की बुक अगर उसका कोई भी चैप्टर आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एतदनुशासनम् ये लोट लकार में है, उकारान्त पुल्लिंग में वर्ड्स हैं इसके अंदर, जैसे उकारांत मतलब छोटा उ, गुरु वर्ड है जैसे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करती हूँ। तरो अदय गुरु अस्ति। तरो का मतलब क्या होता है? वृक्ष। अदय मतलब नीचे, वृक्ष के नीचे। तरो का मतलब वृक्ष के, वृक्ष के नीचे गुरु है। केचन कुछ, वटवै शिष्य, गुरुम उपगच्छन्ति गुरु के पास जाते हैं, कुछ शिष्य गुरु के पास जाते हैं। गत्वा जाकर, च और, ते वे, सर्वे सभी, गुरुना सह आलपंती, आलपंती होता है बातें करते हैं, किसके साथ? गुरु के साथ। तो क्या बना? और जाकर वे गुरु के साथ बातें करते हैं। सर्वे वटवा, अब सभी शिष्य क्या कह रहे हैं? हे गुरु नमः अस्तु, हे गुरु प्रणाम हो, गुरु शुभम भवतु कल्याण हो, सर्वे उपविशंतु सभी बैठो। गुरु ने कहा कि कल्याण हो, सभी बैठो। हिमांशु, एक बच्चा उसमें से उठा जिसका नाम है हिमांशु। धन्यवाद श्रीमान, श्रीमान धन्यवाद। गुरु कह रहे हैं युष्माकम अद्य असिमन गुरुकुले अंतिम दिवस अस्ति, तुम सबका इस गुरुकुल में आज ये अंतिम दिन है। तुम सबका, युष्माकम के लिए कहा गया है, याद रखना, युष्माकम मतलब तुम सबका। ओके, अद्य मतलब आज, असीमन मतलब इस, गुरुकुलम गुरुकुले मतलब गुरुकुल में, अंतिम दिवस अंतिम दिवस, ठीक है। तुम सबका आज इस गुरुकुल में अंतिम दिन है। कथयत कहो, यूयम किम वाचत, कहो आप सभी क्या चाहते हैं, चाहते हो। शंभु, अब शंभु नाम का बच्चा उठा, भगवान भगवान वयम द्वादश वर्षानि भवादृशेभ्य योगेभ्य गुरुभ्य विद्याम अपठाम, हम सभी 12 वर्ष तक भवादृशेभ्य आप जैसे, दृश्यभ्य योगेभ्य गुरुभ्य आप जैसे योग्य गुरु से हमने हम सभी बारह वर्ष तक आप जैसे योग्य गुरु से विद्याएं पढ़ी, हम सबने, ओके, बारह वर्ष तक आप जैसे योग्य गुरु से विद्याएं पढ़ी। नूनम निश्चय ही वयम धन्य स्म, हम सभी धन्य हैं। अब गुरु ने बोला एवं मा वदत, इस प्रकार मत बोलो। अध्यापनम गुरु परम कर्तव्य, पढ़ाना गुरु का परम कर्तव्य है, ठीक है, शिक्षा देना गुरु का परम कर्तव्य है। अस्तु वदत अहम किम करवानी, अस्तु मतलब ठीक है, वदत मतलब बोलो, अहम किम करवानी मैं क्या करूं। मनु कह रहा है हे गुरु, हे गुरु वयम इच्छा में, हम सभी की इच्छा है, यद भवंत कि आप, भवंत मतलब आप, यद मतलब की, असमान किंचित उपदेशंतु हमें कुछ उपदेश दे। तो हे गुरु हम सभी की इच्छा है कि आप हमें कुछ उपदेश दे। आज्ञापयंतु आज्ञा दे, यत की वयम किम कुर्मः हमें क्या, हम क्या करें, किम च ना कुर्मः और क्या ना करें। गुरु, अब गुरु कह रहे हैं अहम अनेकशय उपादिशम, मैं अनेकों उपदेश दिया, जब मैंने अनेक बार उपदेश दिया। अद्य पुनः उपदिशानी, आज फिर उपदेश देता हूँ। भो वटवै, अरे शिष्यो, यूयम सदा सत्यम वदत, आप सभी सदैव सत्य बोलो। धर्मम पाल्य, धर्म का पालन करो। ये सारी आज्ञावाचक वर्ड्स है। क्यों? क्योंकि लोट लकार है। चितेन वचनेन कार्येन अपि वा हिंसा मा कुरुत, चित्त से यानी कि मन से, वचन से और कार्य से भी हिंसा मत करो। सर्वेषु प्राणिषु दयाम कुरुत, सभी प्राणियों पर दया करो। मनोत्व नाम मनु, क्या कह रही हैं कि मनो तुम्हारा नाम मनु है। यह मननम चिंतनम च करोति, जो मनन और चिंतन करता है स मनु भवति, वह मनु होता है। त्वम अपि सर्वप्रथम मननम कुरु, तुम भी सर्वप्रथम मनन करो। गुरु नाम आज्ञा पाल्य, गुरुओं की आज्ञा का पालन करो। अब मनु बोला भगवान अहम प्रतिज्ञाम करवानी, मैं प्रतिज्ञा करता हूँ। अहम एतानी सत्यवचनानि सदा पालिष्यामि, अहम मतलब मैं, एतानी सत्यवचनानि इन सभी सत्यवचन का सदैव पालिष्यामि पालन करूंगा। सब सर्वे वटवै, सभी ब्रह्मचारी क्या कह रहे हैं, सभी शिष्य क्या कह रहे हैं, ना केवलम मनु, ना केवल मनु ही, वयम अपि प्रतिज्ञाम कुरुम, हम सभी प्रतिज्ञा करते हैं, यत कदापि हिंसा ना कुरुम, कि हम कभी हिंसा नहीं करेंगे। सत्यम वदामा, हमेशा सच बोलेंगे, हमेशा ना से सच बोलेंगे बस। कुमार्गम त्यज्यात, बुरे मार्ग का त्याग करेंगे। अब गुरु ने बोला प्रिय शिष्या, प्रिय शिष्यो अवश्यम अवश्य पश्यन्तु भवन्तः, आप सभी देखो। भानो मतलब सूर्य, भानो प्रकाश सर्वत्रम समम प्रसरति, सूर्य का प्रकाश हर जगह सर्वत्र बराबर फैलता है। तरवै मतलब वृक्ष, सर्वे बे फलानी यशंति, वृक्ष भी सभी को फल देते हैं। यूयम अपि, तुम सभी भी समम विद्याम यशत, तुम सभी भी सभी को समान विद्या दो। विद्याया प्रधाने, विद्या प्रदान करने और व्यवहार में, जब व्यवहार करने में भेदभाव मा कुरुत, भेदभाव मत करो, कभी भी भेदभाव मत करो। ओके।
मधुरानी वचनानी, मीठे वचन बोलो, मधुर वचन बोलो। स्वाध्यात मा प्रमदत, स्वाध्याय में घमंड मत करो। जो पढ़ाई करते हो ना उसमें घमंड मत करो। पितृदेव भव, कहते हैं पितृदेव भव, आचार्य देव भव। माता पिता को किसके समान मानो? आचार्य के समान, देव के समान मानो। ओके, हम आप लोगों को वैसे भी कहते रहते हैं ना, हमेशा सच बोलो, झूठ मत बोलो, माता पिता की आज्ञा का पालन करो। तो ये सारे वर्ड्स इसमें ही बताए गए हैं आज कि आपको क्या क्या अच्छे अच्छे कार्य करने चाहिए और क्या अच्छे कार्य नहीं करने चाहिए, कौन से बुरे कार्य मतलब नहीं करने चाहिए। तो इसीलिए गुरुजी आज्ञा दे रहे हैं क्या, स्वाध्यात माँ प्रदत्त, स्वाध्याय से आलस्य मत करो, या फिर स्वाध्याय माँ प्रमदत, बस यही ठीक है, स्वाध्याय से आलस्य मत करो। मातृदेवा भव, यानी कि मातृदेवा भव, पिता को देव, माता को देवता मानो, पितृदेवा भव, पिता को देवता मानो मानो, माता को भी देव स्वरूप मानो और पिता को भी। आचार्य देवा भव, आचार्य को देवता मानने वाले बनो। अतिथि देवा भव, अतिथि को देवता मानने वाले बनो। ऐसा आदेश है, ये आदेश है, ऐसा उपदेश है, ये उपदेश है। एतदनुशासनम्, यही अनुशासन है। अब गुरु ने क्या सिखाया बच्चों को? प्रिय शिष्यों, अवश्य आप सभी देखिए, क्या देखिए कि सूर्य का प्रकाश सब जगह समान रूप से फैलता है, वृक्ष सभी को फल देते हैं, तुम सब भी सभी को समान रूप से विद्या दो। विद्या को देने में और व्यवहार में भेदभाव मत करो, मधुर वचन बोलो, स्वाध्याय से आलस्य मत करो, माता को देव स्वरूप मानने वाले बनो, पिता को देवता मानने वाले बनो, आचार्य को देवता मानने वाले बनो, अतिथि को देवता मानने वाले बनो। ये आदेश है, ये उपदेश है, यही अनुशासन है। सर्वे वटवा, अब सभी शिष्य क्या बोले? अवश्यम भगवान, अब भगवान, अवश्य भगवान। अधुना, अब आज्ञा पियंतु गमनाए, जाने के लिए आज्ञा दीजिए। सर्वे चरणों प्रणमंती, सभी चरणों में प्रणाम करते हैं। आप सब भी अपने टीचर्स के पैर छूते हैं ना, छूने जरूर चाहिए और माता पिता के भी पैर जरूर छूने चाहिए। गुरु कह रहे हैं शुभा ते पंथान संतु, तुम्हारा मार्ग कल्याणकारी हो। तो गुरु ने भी आगे अच्छा सा उपदेश दिया सभी बच्चों को, राइट। तो हमें हमेशा अच्छा बोलना चाहिए, जिस प्रकार गुरु ने बोला कि तुम्हारे मार्ग शुभ हो। ये नीचे आपको वर्ड मीनिंग्स दे दिए गए हैं। वर्ड मीनिंग के बाद आपको नीचे दृश्य की विभक्ति लोट लकार में दी है, क्योंकि ये पूरा पाठ ही हमारा लोट लकार में है। ये उकारान्त पुल्लिंग के कुछ शब्द बच्चों आप देख लीजिए, क्योंकि ये सारे शब्द आपकी एक्सरसाइज में यूज होंगे कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स आप देख लीजिएगा और इन्हें समझ लीजिएगा। आगे देखते हैं, उचित विकल्प चुनकर प्रश्नों का एक शब्द में उत्तर देना है। शिष्य किसके साथ बातें करते हैं? तो तीन ऑप्शन में से गुरु के साथ, गुरुना। सर्वे कुत्र प्रणमन्ति, सभी कहाँ प्रणाम करते हैं? चरणों में, ठीक है, चरणों के सर्वे में कौन सभी को फल देते हैं? वृक्षा। कुछ शिष्य किसके पास जाते हैं? गुरु के पास जाते हैं। और गुरु अन, गुरु ने अनेक बार क्या कहा, क्या किया? तो गुरु ने अनेक बार उपदेश दिया, उपादिशत। आगे है शुभ शंभु गुरु की मदद। आगे आपको क्वेश्चनों के जो आंसर है ना वो रिटर्न में मिल जाएंगे। पहले क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व कर लेते हैं आप। आचार्य को नमस्कार है, तो आपको क्या करना है? रेखांकित पद के स्थान पर कोष्ठक से उचित पद चुनना है। तो आचार्य को गुरुवे, गुरुवे नमः। शिष्या गुरुकुले अपठन, शिष्या की जगह वटवै, ओके। चंद्र सूर्यन प्रकाशित है भवती, चंद्र सूर्यन की जगह भानुना, ठीक है। माता शिष्यो स्नेहयति, वृक्षानाम की जगह तरुणाम, चंद्रस्य मतलब हिमांशु, प्रकाशेन रात्रि प्रकाशते। उसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, रेखांकित क्रिया के, अच्छा पहले क्वेश्चन नंबर थर्ड रह गया आपका, तो वो देख लीजिए। शंभू ने गुरु से क्या बोला, इसका आंसर दे दिया गया है। उसके बाद है मन से, वचन से और कार्य से क्या ना करें, उसका भी आंसर दे दिया, हिंसा नहीं करनी है हमें, ठीक है। और किससे आलस्य नहीं करना चाहिए? स्वाध्याय से आलस्य नहीं करना चाहिए। किसका प्रकाश सब जगह समान फैलता है? सूर्य का, ठीक है। और शिष्य आज कहाँ, वटुनाम अद्य कुत्र अंतिम दिवस अस्ति, तो आज शिष्यों का गुरुकुल में अंतिम दिन है। अध्यापन पढ़ाना किसका परम कर्तव्य है? गुरु का। उसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर फाइव में, छात्रा परिश्रमेन विद्यां पठिष्यन्ति, पठिष्यन्ति नहीं लोट लकार का वर्ड यूज करना है और छात्रा बहुवचन है इसलिए पठंतु। यूयम रात्रो दुग्धम पिबत, तुम सब रात को दूध पियो, तो यूयम रात्रो दुग्धम, यूयम के साथ तो हमेशा त लगता है, पिबत वाली ऑप्शन। वयम साधनम गुरु नमामय, नमामय नहीं नमाम। उसके बाद त्वम प्रातः सर्वदा भ्रमसी, तुम प्रातः हमेशा, तुम सुबह हमेशा घूमने जाओ, भ्रम, ठीक है, त्वम के साथ भ्रम लगेगा, क्यों? क्योंकि मध्य पुरुष एक वचन का शब्द है। कि अहम उत्सवे गीतम गायामी, गायामी नहीं, अहम के साथ गायानी, लोट लगा है। वे दो बहु द्विवचन है, तऊ स्वपाठम समय समरता नहीं समरताम, ओके। कथनों के सामने हाँ या नहीं लिखना है आपको। कहता है हमेशा सत्य नहीं बोलना चाहिए, ना सत्य बोलना चाहिए। आचार्य देवता के समान है, यस, आम। सभी स्वाध्याय करें, हाँ। कटु वचनानी वदत, कड़वे वचन बोलो, नहीं। प्राणियों पर दया करो, हाँ। धर्म का पालन ना करो, नहीं। अब है इस नाट्यांश को आपको पढ़ना है, प्रश्नों के उत्तर देने हैं। मनु कह रहा है हे गुरु हम चाहते हैं कि आप हमें कुछ उपदेश दें, जो पैराग्राफ पीछे पढ़ाया उसके आधार पे नीचे क्वेश्चन है, एक पद में उत्तर देना है। असमान उपदेशंतु, हमें उपदेश दे, ऐसा कौन कहता है? तो ऐसा मनु कहता है, तो मनु पे टिक कर देंगे।
तुम सबको हमेशा क्या बोलना चाहिए? सत्यम। तो आप सत्यम पे टिक कर देंगे। पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। मनु क्या भवती, ऊपर लिखा है, लास्ट सेकंड लास्ट लाइन है, यह मननम चिंतनम च करोति स मनु भवती। जो मनन और चिंतन करता है वो मनु होता है। ओके स्टूडेंट, तो आपको ऊपर की लाइन जो है पैराग्राफ से देख के लिखनी है। ये देखिए, आपको ये वाली लाइन लिखनी है, यह यहां से स्टार्ट करके स मनु भवती यहां तक। उसके बाद है त्वम अपि कुरु, तुम भी करो। इस वाक्य में अव्यय क्या है? अव्यय जो इनडिक्लाइनेबल वर्ड्स होते हैं, अपि है इसमें। ओके, त्वम तो कर्ता हो गया, कुरु क्रिया हो गई। उपदिशानी पद में लकार कौन सा है? लोट लकार है। ठीक है, लोट लकार आप कोई भी देख लेना, उत्तम पुरुष उसका एक वचन जो है वो नी पे एंड होता है। ओके स्टूडेंट, तो आई होप एट चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जल्दी मिलते हैं आपको आपकी अगली डिमांड के साथ। रिटर्न अनुवाद आपको दे दिया गया है, रिटर्न अनुवाद को देख लीजिए, समझ लीजिए, कॉपी पर नोट करना चाहे तो कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेकिन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर दीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों के साथ, और कमेंट बॉक्स में बताइए कि अगला चैप्टर आपको कब चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, पर एक आप काम है जो बार बार कहने पर नहीं करते हैं, वो ये कि आप दोस्तों के साथ शेयर बहुत कम करते हैं और दूसरा लाइक का बटन प्रेस नहीं करते हैं। ओके, तो प्लीज़ जितनी ज़्यादा आप लाइक करेंगे कस्तूरी की बुक के लिए, टीचर आपकी जल्दी इंस्पायर्ड होके अगले चैप्टर आपके सामने लेकर आएगी। Okay students, all the best for your exam. कोई भी दिक्कत आए कमेंट बॉक्स में लिख देना। Good bye everyone.